दोस्तों आज मैं आपको कुछ गरम गरम अपडेट्स देने वाला हूं जो सुन के आपका दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा। पहले हम बात करेंगे फ्लिपकार्ट सेल के बारे में। फ्लिपकार्ट में आप देखेंगे फिर से स्मार्टफोन्स की सेल स्टार्ट हो रही है और इस सेल को मैं कह सकता हूँ ये इस साल की लास्ट सेल भी हो सकती है जहाँ पर आपको तगड़ा डिस्काउंट दिया जाएगा। अगर आप फ्लिपकार्ट का सेल पेज ओपन करेंगे तो ये बैनर आपको दिख जाएगा flipkart big saving days के नाम से, इंडिया का मोबाइल सुपर स्टोर। ये सेल स्टार्ट होगी 16 दिसंबर से और ये चलेगी 21 दिसंबर तक। यहाँ पर आपको एस बी आई कार्ड का यूज़ करके 10% इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप देखते हैं तो अभी कुछ फ़ोन हैं जिनको यहाँ पर हाईलाइट किया जा रहा है, जिन पे डिस्काउंट मिलना है इस सेल में, जैसे कि आईफोन 12 फिर से आपको मिल जाएगा थोड़े कम प्राइस पे। जैसे आपको मिला था ना बिग बिलियन डेज में, वैसे ही कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है आईफोन 12 का। और अगर आपको बजट में फ़ोन चाहिए तो नार्जो फिफ्टी आई भी आपको सात हज़ार के आसपास की रेंज में मिल सकता है। रियलमी एट आई भी आपको मिल जाएगा बहुत ही अग्रेसिव प्राइस पॉइंट पे। मेरे अकॉर्डिंग ग्यारह बारह हज़ार के बीच में आप ये फ़ोन बाय कर पाएंगे और इस प्राइस पे मैं कह सकता हूँ ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मार्टफोन रहेगा। इसका आप डेफिनेटली वेट कर सकते हैं। अगर आप और नीचे आते हैं तो यहाँ पर रेडमी नाइन आई है, ये तो मैं आपको फिलहाल रिकमेंड नहीं करने वाला। फिर आपको मिलता है मोटो जी सिक्सटी फ्यूजन, इसकी जगह पे मैं आपको जी फोर्टी फ्यूजन रिकमेंड करूंगा। ये फ़ोन आप बारह तेरह हज़ार के बीच में बाई कर पाएंगे, मतलब चौदह हज़ार का वैसे आपको मिलेगा ये फ़ोन सेल में, और ऊपर आप बैंक ऑफर लगाकर और भी डिस्काउंट ले सकते हैं। तो मुझे लगता है ये बहुत ही अच्छी डील रहेगी मोटो जी फोर्टी फ्यूजन। और Realme G T master edition बीस इक्कीस हज़ार का आपको मिल जाएगा। ये तो मैं फ़ोन आपको स्ट्रॉन्गली रिकमेंड कर सकता हूँ बीस इक्कीस हज़ार के आसपास की रेंज में। इसको मैं एक फ्लैगशिप किलर बोल सकता हूँ रियलमी की तरफ से। यहाँ पर कैमरा, डिस्प्ले सब कुछ बढ़िया है प्राइस के हिसाब से। इन्फिनिक्स हॉट इलेवन एस ये फ़ोन भी मैं आपको रिकमेंड करूँगा दस ग्यारह हज़ार के आसपास की रेंज में, काफ़ी अच्छी ये डील रहने वाली है इस प्राइस सेगमेंट पे। इन्फिनिक्स स्मार्ट फाइव ये आप फ़ोन आप इग्नोर कर दीजिए। और पिक्सल फोर भी मैं आपको रिकमेंड नहीं करने वाला। ये फ़ोन मेरे यहाँ पर बहुत टाइम से यूज़ हो रहा है, मेरे फादर यूज़ कर रहे हैं। मैं कह सकता हूँ बैटरी बैकअप बहुत ही कम है फ़ोन का, मज़ा नहीं आएगा, हर टाइम आपको फ़ोन चार्ज ही करते रहना पड़ेगा। आर ओ जी फोन थ्री भी मैं आपको रिकमेंड नहीं करने वाला। और आईफोन ट्वेल्व मिनी ये फ़ोन आप देख सकते हैं, इस पर आपको डिस्काउंट मुझे लगता है चालीस हज़ार के आसपास ही आप फ़ोन बाय कर पाएंगे, चालीस पैंतालीस हज़ार के बीच में जहाँ तक मुझे लग रहा है। बाकी देखते हैं क्या होता है, थोड़ा वेट कीजिए। Moto G fifty one five G ये फ़ोन अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ था मोटोरोला की तरफ से। पंद्रह हज़ार का ये फ़ोन है स्नैपड्रैगन फोर एट्टी के साथ। इसके बारे में मैं आपको फ़ोन यूज़ करने के बाद बता सकता हूँ, थोड़ा आप वेट कीजिए, जल्दी मैं इसका रिव्यू लेकर आऊँगा आप सबके लिए। अगर हम और नीचे आते हैं तो यहाँ पर ज़्यादा डील्स अभी रिवील नहीं हुई हैं, धीरे धीरे डील्स रिवील की जाएंगी। मैं आपको पंद्रह दिसंबर के आसपास एक और वीडियो दूंगा जहाँ पर हम बात करेंगे सारी डील्स के बारे में, जो भी फ़ोन आपको मिल रहे हैं इस सेल में, जहाँ से आप क्या ले सकते हैं, क्या आपको इग्नोर करना है, सब मैं आपको बताऊंगा उस वीडियो में, उसका वेट जरूर कीजिएगा। अब बात करते हैं हम कुछ गरम गरम अपडेट्स के बारे में। पहला अपडेट है यहाँ पर वन प्लस की तरफ से।
दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो वीडियो को लाइक करके Subscribe करना मत भूलिएगा और मुझे बताना कमेंट्स में आप इंडिया में किस फोन का बेसब्री से वेट कर रहे हैं, वन प्लस के फोन्स का, सैमसंग, Xiaomi या फिर रियलमी। कमेंट करो और वीडियो लाइक करना मत भूलना। आज टारगेट है 5000 लाइक्स और 1000 कमेंट्स का। चलिए आप कमेंट करो, हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। वन प्लस नाइन आर टी और वन प्लस बड्स जेड टू, ये दोनों चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली हैं। 16 दिसंबर को लॉन्च होगा बाकी मार्केट में वन प्लस बड्स जेड टू का। इंडिया में उसी टाइम पे नाइन आर टी भी लॉन्च किया जाएगा। ग्लोबल लॉन्च रहेगा, इंडिया में दोनों चीज़ें आएंगी और बाकी मार्केट में जेड टू लॉन्च होगा, क्योंकि नाइन आर टी बाकी मार्केट में ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। अब मैं कह सकता हूँ चालीस हज़ार के आसपास लॉन्च होगा OnePlus nine R T Indian market में। अब मेरे अकॉर्डिंग तो इस फोन की फिलहाल ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि हमें सेम प्राइस पे इसी लेवल के फ़ोन देखने को मिल रहे हैं। बट अब देखते हैं यहाँ पर इसकी एक्चुअल प्राइसिंग क्या रहती है। अभी यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट दिया जा रहा है, कैमरा इंप्रूव किया गया इसका पहले के कंपैरिजन में। बाकी चीज़ें हम देखेंगे फ़ोन हाथ में आने के बाद। अगला अपडेट भी हमारा वन प्लस की तरफ से है। अगर आप वेट कर रहे हैं कब अब आपको वन प्लस बजट में देखने को मिलेगा, तो अब आपका ये इंतजार काफ़ी हद तक मुझे लगता है खत्म होने वाला है। वन प्लस का न्यू फोन लॉन्च होने वाला है, जो कि हो सकता है OnePlus Nord C E two. जो कमियां थी नॉर्ड सी ई में उनको यहाँ पर इंप्रूव करके लॉन्च किया जाएगा इस फोन के साथ, और ये फोन आपको बीस हज़ार के अंदर देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पर क्या होगा, क्या प्रोसेसर होगा, इसको लेकर कुछ कंफर्म नहीं है। ये फोन आने वाला है, ये चीज़ आप कंफर्म मान सकते हैं। और मैं कह सकता हूँ ये फोन इंडिया में तहलका मचा सकता है अगर ये आता है बीस हज़ार के अंदर अंदर की रेंज में, क्योंकि बीस हज़ार के अंदर अंदर जो भी आपको ऑप्शन मिल रहे हैं वहाँ पर इंटरफेस जो है ना वो उतने अच्छे हमें देखने को नहीं मिलते हैं। हालांकि माना कि कलर ओएस के साथ मिक्स हो चुका है ऑक्सीजन ओएस, फिर भी ये बेटर निकल के आता है रियलमी यूआई, पोको यूआई या फिर MIUI के कंपैरिजन में। तो ये मैं कह सकता हूँ बड़ा एडवांटेज रहेगा वन प्लस का बीस हज़ार के अंदर अंदर की रेंज में। अगला अपडेट है रियलमी की तरफ से। तो सर रियलमी जी टी टू ये फोन आपको देखने को मिलने वाला है और यहाँ पर आपको वन टी बी की स्टोरेज दी जाएगी। ये भी एक बहुत बड़ी बात होने वाली है। इस फोन का प्राइस रहेगा पैंतीस हज़ार के आसपास। वन टी बी स्टोरेज वाला वेरिएंट कितने का होगा ये कंफर्म नहीं है, पर वेरिएंट आएगा ये चीज़ कंफर्म है। अब बात करते हैं आईकू के बारे में। दोस्तों आईकू के आप जानते हैं काफ़ी सारे फ़ोन आपको देखने को मिल रहे हैं हर बजट सेगमेंट में। अब आईकू बीस हज़ार के अंदर अंदर कुछ ना कुछ धमाल करने वाला है। दो फोन आपको देखने को मिलेंगे, जिनमें से एक फोन रहेगा मिड रेंज सेगमेंट का आईकू नियो फाइव एस ई के नाम से। यहाँ पर आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट प्लस। जो कमियां थी आईकू जी फाइव में वो कमियां यहाँ पर पूरी की जाएंगी। कुछ चीजें प्लस माइनस करके ये फोन लॉन्च होगा इंडियन मार्केट में। AMOLED display, high refresh rate, अच्छी परफॉर्मेंस, सब कुछ यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो वेट करते हैं हम एक्चुअल में यहाँ पर क्या निकल के आता है। और फोन रहेगा आईकू एन ई फाइव, यहाँ पर होगा स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट। ये रहेगा एक फ्लैगशिप किलर फोन तीस पैंतीस हजार के आसपास की रेंज का। अभी आप जानते हैं आईकू सेवन इंडिया में कितना पॉपुलर स्मार्टफोन था, उसी लेवल का फोन आप ये कह सकते हैं आईकू नियो फाइव एस। कुछ ना कुछ यहाँ पर भी प्लस माइनस होगा आईकू सेवन के कंपैरिजन में, और अच्छी प्राइसिंग पे ये फोन आपको इंडिया में देखने को मिलने वाला है। अगला अपडेट है सैमसंग की तरफ से। तो Samsung Galaxy S twenty one fan edition five G, ये फ़ोन अब इंडिया से बिल्कुल दूर नहीं है। आप ये लगा लो जैन में ये फ़ोन आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा। इसको लेकर काफ़ी सारी डिटेल्स आना स्टार्ट हो चुकी हैं। एक तो यहाँ पर आपको मिलेगी डिस्प्ले पे गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन, जो कि एक बहुत ही बड़ी बात बन सकती है। और आपको मिलेगा 6.4 इंच का full H D plus dynamic 2x display 120 hertz refresh rate के साथ। अगर हम बात करते हैं परफॉर्मेंस के बारे में तो इस फोन में हो सकता है Exynos 2100 UFS 3.1 storage के साथ। प्रोसेसर ये बुरा नहीं है, हम ये पहले यूज़ कर चुके हैं सैमसंग के स्मार्टफोन्स में। प्योर फ्लैगशिप फोन आप इसको बोल सकते हैं, परफॉर्मेंस के मामले में कोई आपको शिकायत नहीं होगी। प्राइस होगा इसका पैंतालीस हज़ार के आसपास, जहां तक लीक्स कह रहे हैं उन लीक्स के अकॉर्डिंग। I P sixty eight certification भी आपको यहाँ पर दी जाएगी। थोड़ा बहुत पानी गिरता है आपके फ़ोन पे तो ये सर्वाइव कर जाएगा। अब बात करते हैं पोको के बारे में। तो, तो पोको के आप जानते हैं कितने सारे फ़ोन आपको देखने को मिल रहे हैं। कुछ तो होते हैं रीब्रांडेड फ़ोन और कुछ आपको पोको के अलग से फ़ोन देखने को मिल जाते हैं। अब आपको पोको की तरफ से पोको एक्स फोर एन एफ सी देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर होगा MediaTek Dimensity nine twenty processor, performance flagship level की आपको देखने को मिल जाएगी। मजा आएगा आपको ये फोन यूज करने में। अंडर ट्वेंटी थाउजेंड ये फोन आपको देखने को मिलेगा। Six point six seven inch AMOLED display one twenty hertz refresh rate के साथ यहाँ पर आपको मिलने वाला है। और आपको मिलेगी five one six zero M H की बैटरी। इसके अलावा पोको एक्स फोर जी टी भी आपको देखने को मिलेगा, जो आएगा पच्चीस हजार के आसपास की रेंज में। गेमर्स को ध्यान में रखकर ये फोन डिजाइन किया जा रहा है। इससे पहले पोको एफ थ्री जी टी आपको मिल रहा है, जहां पर ट्रिगर्स आपको देखने को मिलते हैं। ऐसे ही कुछ नया आपको देखने को मिलेगा पोको एफ फोर जी टी में। ये भी फोन मैं कह सकता हूँ तहलका मचा सकता है इंडियन मार्केट में। एफ थ्री जी टी का कैमरा उतना स्ट्रॉन्ग नहीं था और मुझे लगता है इस बार कैमरा काफ़ी इंप्रूव किया जा रहा है पहले के कंपैरिजन में। तो अब आप कह सकते हैं ऑलराउंडर पैकेज आपको मिलने वाला है पोको की तरफ से एफ थ्री जी टी और एक्स फोर एन एफ सी के साथ। तो आप भी कह सकते हैं जो जैन का महीना रहेगा ना, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहेगा स्मार्टफोन मार्केट के लिए। नवंबर दिसंबर में तो कुछ भी हमें खास देखने को नहीं मिला, पर जैन में बीस हज़ार के अंदर पच्चीस हज़ार की रेंज में हमें काफ़ी सारे फ्लैगशिप किलर देखने को मिल जाएंगे। मुझे लगता है आपको थोड़ा इंतजार करना चाहिए कोई फ़ोन परचेज करने से पहले। हाँ, flipkart big saving days में आप देख लेना, कोई आपको फ़ोन मिल रहा हो कम प्राइस पे तो उसको आप परचेज कर सकते हैं। मैं आपको बता ही दूंगा पंद्रह दिसंबर को क्या आप ले सकते हैं और क्या आपको इग्नोर करना है। चलिए, मुझे उम्मीद है आपको कुछ हेल्प मिलेगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.